and help us make the journey from me to we, from self to country. श्रधान जिली अर्पित करने के बाद, प्रधान मंत्री का राजपत की और प्रस्थान हो रहा है। As the Prime Minister leaves the National War Memorial after the Reetling ceremony and moves towards the saluting base at Rajpat, he carries with him the gratitude of a nation for those who protected this country and a deeper responsibility to lead towards a future that is equitable and secure for all. राजपत राजपत राए सीना पहाडी की ओर से विजय चौक से इंडिया गेट तक का मार्ग, राजपत कहलाता है जो लगभग 2 किलोमीटर लंबा है। पहले इसे Kingsway कहते थे और ये दृश्य भव्य राश्ट्रपती भवन के प्रांगन के जहां से माननिये राश्ट्रपती जी प्रस्थान करेंगे अभी कुछी समय में और राश्ट्रपती जी को एसकॉट कर रही हैं सैने सचिव लेटिनेंट जनरल संजीव राय, उपसेने सचिव एर कॉमदोर अनुज गुपता और ADC मेजर गोपाल सिंग पुनिया और लेटनेंट कमांडर पारस सेंग कर रृू टे राय को सिंगं प्रू और इस जाए अँ इसे कवरograph़न तोर शजए हिर शर्ष बीच्प आय मेंनखी ट्यू अज यूजए सचिव गणिर टेंगार टेम्स पार्ट्रपत्वर्ट आर टूच्पत। रश्पती भवन अफिशिल रसिदेंस फ़ प्रेजडन बिव वी इनिटी और मिगनिद इन्विस इन्विस इस तो कर दो कर दो बम्हाए्ट सेक So, the President of India, Shri Ram Nath Kovind, now will exit the forecourt of Rashmadi भावन and arrive at the saluting base, escorted by 46 bodyguards on magnificent bay and dark bay-colored mounts. The ceremonial President's Bodyguard. Raised in 1773, this is the oldest and senior-most regiment of the Indian Army. इतिहास में एक और अध्धिया जोड़ता हुआ, और भारत इतिहास में ही एक नया युग शुरू हुआ.